इस न्यूमेरिकल में हमने वेग शीर्ष का मान ज्ञात किया। बच्चों, आपने यहाँ ध्यान दिया होगा कि वेग शीर्ष का मात्रक हमने मीटर लिखा, तो वेग शीर्ष को मीटर में कैलकुलेट किया जाता है। इसी प्रकार दाब शीर्ष और स्थैतिक शीर्ष को भी मीटर में ही कैलकुलेट किया जाता है। मतलब उसका ऐसा ही मात्रक वही होता है जो हम दूरी के लिए लेते हैं। और इसी प्रकार हम दूरी के लिए जितने भी मात्रकों का इस्तेमाल कर सकते हैं वो वेग शीर्ष, स्थैतिक शीर्ष और दाब शीर्ष के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। तो इस प्रकार इनका विमीय सूत्र हम देखें तो ये होगा M zero L T zero. साथ ही हम देखें यदि कोई द्रव किसी नली से प्रवाहित हो रहा है तो उस नली के किसी पर्टिकुलर बिंदु पर या फिर उसके किसी अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर उसकी तीनों प्रकार की ऊर्जाएं होंगी। यानी उस नली में प्रवाहित होने वाले द्रव की कुल ऊर्जा यदि हम देखें तो वो स्थितिज ऊर्जा, दाब ऊर्जा और गतिज ऊर्जा का योग होगी। तो इस प्रकार हम कुल ऊर्जा के लिए समीकरण लिख सकते हैं, स्थितिज ऊर्जा प्लस दाब ऊर्जा प्लस गतिज ऊर्जा का योग। और हमने इन तीनों ऊर्जाओं के सूत्र को देखा, अलग-अलग स्थिति में देखा। तो इस प्रकार से कुल ऊर्जा के समीकरण को इस प्रकार लिखा जा सकता है, half M V square plus M G H plus M upon rho into P. यहाँ पर एम द्रव का द्रव्यमान है, वी द्रव का वेग है, एच नली की ऊंचाई होती है, पी दाब होता है उस बिंदु पर और रो उस द्रव का घनत्व है। यहाँ हम एक पर्टिकुलर पॉइंट की, बिंदु की बात कर रहे हैं या फिर एक अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये जो वेग है, ऊंचाई है, उसी बिंदु से ही संबंधित होगी या फिर उसी अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल से ही संबंधित होगी। अब इस आ, कुल ऊर्जा को हम दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं। यदि हम प्रति एकांक द्रव्यमान के लिए लिखें तो हमने प्रति एकांक द्रव्यमान के लिए भी तीनों प्रकार की ऊर्जाओं का सूत्र लिखा था, तो उसी का योग करेंगे तो हो जाएगा half V square plus G H plus P upon rho. और प्रति एकांक आयतन के लिए निकालें तो ये हो जाएगा half rho V square plus rho G H plus P. और प्रति एकांक भार के लिए निकालें तो ये होगा half V square upon G plus H plus P upon rho G. इस प्रकार हमने इस सूत्र को अलग-अलग परिस्थिति में लिख लिया। इसलिए लिखा बच्चों क्योंकि न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आते हैं तो कभी प्रति एकांक आयतन में दिया जाता है, कभी प्रति एकांक भार में होता है, कभी प्रति एकांक द्रव्यमान में होता है। तो जैसी भी कंडीशन हो, उसके आधार पर हम न्यूमेरिकल क्वेश्चंस में इस प्रकार के फॉर्मूले का इस्तेमाल कर सकते हैं। और स्विट्जरलैंड के फिजिसिस्ट डैनियल बर्नौली ने बताया, यदि कोई आदर्श द्रव आदर्श द्रव यानी ऐसा द्रव जो असंपीड्य हो और अश्यान हो non viscous and incompressible fluid यदि किसी नली से प्रवाहित हो रहा है, इसका प्रवाह धारा रेखीय है, यानी कि स्ट्रीमलाइन। उस कंडीशन में नली के किसी भी अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के लिए हम देखें तो ये तीनों ऊर्जाओं का कुल योग हमेशा नियत ही रहता है, एक कांस्टेंट क्वांटिटी होती है। और यदि इसे हम सूत्र में लिखना चाहें तो प्रति एकांक आयतन के लिए हम लिखेंगे P plus half M V square plus rho G H. P मतलब ये दाब ऊर्जा, हाफ एम वी स्क्वायर गतिज ऊर्जा और रो जी एच ये स्थितिज ऊर्जा, ये तीनों का योग एक कांस्टेंट राशि होगी। इसी प्रकार आप प्रति एकांक द्रव्यमान के लिए भी देखें या प्रति एकांक भार के लिए भी देखें तो ये एक कांस्टेंट क्वांटिटी होती है, यानी कि कुल ऊर्जा हमेशा नियत ही रहती है, चाहे पाइप का क्रॉस सेक्शन एरिया कैसा भी हो, मोटा हो एक साइड, एक साइड पतला हो, तो ये इस पे डिपेंड नहीं करता। किसी भी क्रॉस सेक्शन एरिया पर आप देखें तो ये तीनों ऊर्जाओं का कुल योग हमेशा कांस्टेंट ही मिलता है। तो आइए बर्नौली के इस प्रमेय को हम सिद्ध करते हैं। इसके लिए हमने एक नली ली है। आप देख सकते हैं ये नली के अनुप्रस्थ काट का परिच्छेद असमान है। एक साइड ये नली मोटी है, एक साइड ये पतली है। साथ ही ये नली पृथ्वी की सतह से समान ऊंचाई पर नहीं है, इसका एक सिरा कम ऊंचाई पर है और एक सिरा अधिक ऊंचाई पर है। हम इस नली के सिरों का नाम दे देते हैं, इसे हम x देते हैं और इसे हम y देते हैं। मान लीजिए x सिरे की ऊंचाई पृथ्वी की सतह से, जमीन से हम ले रहे हैं h1 है और y सिरे की ऊंचाई h2 है। X सिरे का अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल यानी क्रॉस सेक्शन एरिया हम A1 से दर्शाते हैं, जबकि Y का हम A2 से दर्शा रहे हैं। A1 से द्रव प्रवाहित होकर नली के अंदर प्रवेश कर रहा है, जबकि Y में यही द्रव उस नली से बाहर की ओर आ रहा है। यहाँ पर हम X में इस द्रव के वेग को V1 से प्रदर्शित कर रहे हैं, जबकि Y में हम इस द्रव के वेग को V2 से प्रदर्शित कर रहे हैं। और इस नली के अंदर इस द्रव का प्रवाह धारा रेखीय स्ट्रीमलाइन, और धारा रेखीय प्रवाह में क्या होता है, किसी भी बिंदु पर कण का वेग उस बिंदु से गुजरे वाले कण का जो पहले गुजर चुका है, प्रिसाइडिंग कण, प्रिसाइडिंग पार्टिकल, उसके वेग के बराबर होता है। मतलब एक निश्चित बिंदु पर हमेशा कण का वेग समान ही रहता है, नियत रहता है। उसमें से चाहे कितने भी कण गुजर जाएं, हर कण जब उस बिंदु में से गुजरेगा तो उसका वेग नियत ही रहता है। और इस प्रकार जो उसकी ट्रेजेक्ट्री बनती है, जो वेलोसिटी ट्रेजेक्ट्री हम देख रहे हैं, इस तरीके से सब समांतर बनेंगी। यहाँ वक्राकार रूप में है, लेकिन ये सारे वक्र एक दूसरे के समांतर होंगे। यहाँ पर हमने तीर के निशान से दर्शाया है। ये तीर का निशान ये बता रहा है कि x से द्रव नली के अंदर प्रवेश कर रहा है, जबकि y से यही द्रव नली से बाहर की ओर निकलेगा। अब ये द्रव कब प्रवाहित होगा? जब इस नली में दाब का अंतर होगा। और द्रव को प्रवाहित करने के लिए जो कुल कार्य होगा वो इस द्रव की गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि कर देगा, क्योंकि हम जानते हैं कि कार्य ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर होता है। हमने कार्य ऊर्जा प्रमेय पढ़ा है, उसके अनुसार कार्य गतिज ऊर्जा में या स्थितिज ऊर्जा में या यूं कहें कि ऊर्जा में वृद्धि करता है। तो इस प्रकार यहाँ पर हम देखेंगे कि जो द्रव को प्रवाहित करने के लिए कार्य किया जा रहा है इस द्रव पर, वो इसकी स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा में वृद्धि करेगा। तो हम एक एक करके इन सब के लिए हम सूत्र ज्ञात करेंगे। पहले हम देखेंगे कि कितना कार्य करना पड़ रहा है, स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि कितनी हो रही है, गतिज ऊर्जा में कितनी वृद्धि हो रही है, और इस आधार पर हम इस डेरिवेशन को आगे की ओर बढ़ाएंगे। तो इस नली को हमने दो भाग में तो पहले ही बांट लिया, x वाला परिच्छेद और y वाला परिच्छेद। तो हम किसी एक परिच्छेद के लिए ज्ञात कर लेंगे मान, और इसी प्रकार हम y के लिए भी ऐसा ही डेरिवेशन आगे बढ़ा सकते हैं, बोल के इस जो फॉर्मूला आएगा उसको हम y के लिए भी लिख लेंगे। तो सबसे पहले हम x सिरे पर देखते हैं। X सिरे पर द्रव अंदर की ओर प्रवेश कर रहा है और इस द्रव का वेग v1 है। तो एक सेकंड में द्रव के द्वारा तय की गई दूरी, वेग बराबर होता है दूरी बटे समय, तो दूरी बराबर होगा वेग इंटू समय। यहां पर समय हम एक सेकंड ले रहे हैं और वेग v1 है, तो ये तय की गई दूरी एक सेकंड में ये हो जाएगी v1। अब इस द्रव पर लगने वाला बल कैलकुलेट करेंगे। हम जानते हैं बच्चों दाब बराबर होता है बल अपॉन क्षेत्रफल, तो बल बराबर होगा दाब इंटू क्षेत्रफल। मान लीजिए इस x परिच्छेद में इस द्रव पर दाब P1 है, तो हम यहां लिखेंगे P1 into इसका क्षेत्रफल यानी कि A1।
अब प्रति सेकंड द्रव पर किया गया कार्य, यहाँ द्रव पर कार्य किया जाएगा और उसी कार्य के कारण ही द्रव इस नली के अंदर प्रवेश करेगा। तो द्रव पर किया गया कार्य, कार्य का फॉर्मूला होता है बल इंटू विस्थापन। बल हम ज्ञात कर चुके हैं, ये है P1 one into A one और विस्थापन यानी कि दूरी, तो दूरी यहाँ पर हमें प्राप्त हुई है V1। तो इस प्रकार प्रति सेकंड द्रव पर किया गया कार्य जिसे हम W1 से प्रदर्शित करते हैं, तो ये होगा P1 A1 into V1। इसी प्रकार हम Y परिच्छेद के लिए भी ज्ञात कर सकते हैं। Y परिच्छेद के लिए Y परिच्छेद को हम देखें तो यहाँ से द्रव नली से बाहर की ओर निकल रहा है, मतलब यहाँ पर द्रव द्वारा कार्य किया जाएगा। तो द्रव द्वारा किए गए कार्य को यदि हम W2 से दर्शाते हैं तो ये हो जाएगा P2 A2 into V2, जहां P2 इस Y परिच्छेद पर द्रव का दाब है। और इस प्रकार इस नली के अंदर द्रव के प्रवाह के लिए किया गया कुल कार्य W बराबर होगा W1 minus W two. अब मान रख देते हैं समीकरण पर, तो हमें मिलेगा P1 A1 V1 minus P2 A2 V2। बच्चों, हमने यहाँ पे W1 minus W two क्यों लिखा? क्योंकि हम कुल कार्य की बात करें तो हमें जोड़ना चाहिए था, W1 plus W two लिखना चाहिए था, पर हमने W1 minus W two लिया क्योंकि हम देखेंगे कि एक सिरे में द्रव पर कार्य किया जा रहा है जिसे हम W1 से प्रदर्शित करे थे, तो इसे हम धनात्मक लेंगे, और दूसरे सिरे में द्रव के द्वारा कार्य किया जा रहा है और इसीलिए हम W2 को ऋणात्मक लेंगे। और इस प्रकार हमें कुल कार्य का समीकरण प्राप्त होता है। इस समीकरण को हम समीकरण एक दे देते हैं। अब इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी से, सातत्य समीकरण से हम जानते हैं कि यदि नली असमान परिच्छेद की होगी तो वहां पर क्षेत्रफल और वेग का जो गुणनफल है वो हमेशा नियत रहता है। तो यहाँ पर भी नली एक समान है, इसके अंदर भी जो द्रव प्रवाहित हो रहा है वो आदर्श द्रव है जो कि धारावेखीय प्रवाह में प्रवाहित हो रहा है। तो इसलिए हम यहाँ पे इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी लागू कर सकेंगे। तो हम इन दोनों परिच्छेद x और y के एरिया और वेग को यदि गुणा करते हैं तो वो एक नियत राशि मिलेगी, या बोल सकते हैं x और y में यदि एरिया और वेग का गुणनफल करेंगे तो वो दोनों जगह के लिए समान होगा। तो हम लिख सकते हैं A one we one बराबर ए टू we to. अब मान लीजिए ये द्रव का घनत्व रो है, और दोनों पक्षों में मैं रो से गुणा कर देती हूँ। तो लिखेंगे A one V one into rho बराबर A two V two into rho. बच्चों, हम जानते हैं घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन। तो द्रव्यमान बराबर होगा घनत्व इंटू आयतन। अब इस समीकरण को हम देखें तो रो घनत्व है और A1 को जब V1 से गुणा करूँगी, A1 क्षेत्रफल है और V1 दूरी, हालाँकि V1 हम वेग बोल रहे थे लेकिन वो प्रति सेकंड में द्रव के द्वारा तय की गई दूरी भी है। तो जब हम दूरी को क्षेत्रफल से गुणा करते हैं तो आयतन प्राप्त होता है। तो एक सेकंड में द्रव के द्वारा तय किया गया आयतन ये होगा A1 V1, इसलिए हम यहाँ पर लिखेंगे आयतन इंटू घनत्व, और आयतन और घनत्व को गुणा करते हैं तो द्रव्यमान मिलता है। तो मान लीजिए प्रति सेकंड x परिच्छेद से गुजरने वाले द्रव्य का द्रव्यमान m है, तो y परिच्छेद से भी वही द्रव्यमान बाहर निकलेगा, क्योंकि हमने जो द्रव लिया है वो एक आदर्श द्रव है, यानी असंपिंडीय, इनकम्प्रेसिबल, इसलिए इसके आयतन में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। तो यहाँ पर हम m से प्रदर्शित करते हैं, जहाँ m प्रति सेकंड बहने वाले द्रव का द्रव्यमान है, और इस प्रकार A1 V1 बराबर A2 V2 बराबर m अपॉन रो लिख सकते हैं। और इस इक्वेशन वन में, यानी जो कुल कार्य का इक्वेशन था, उसमें हम A1 V1 और A2 V2 बराबर m अपॉन रो लिखें तो ये समीकरण कुछ ऐसा बन जाएगा, W बराबर rho one P one M upon rho minus P two M upon rho. यहाँ से m अपॉन रो दोनों में कॉमन है तो हम m अपॉन रो कॉमन लेते हैं तो ब्रैकेट के अंदर बचेगा P one minus P two, और यह समीकरण कुल कार्य को प्रदर्शित करता है। इसे हम इक्वेशन टू दे देते हैं। अब ये जो कुल कार्य है ये द्रव की गतिज ऊर्जा में भी वृद्धि करेगा और स्थितिज ऊर्जा में भी वृद्धि करेगा। तो हम पहले गतिज ऊर्जा में वृद्धि को कैलकुलेट करते हैं। इसके लिए हम दोनों ही परिच्छेद में गतिज ऊर्जा के मान को कैलकुलेट करेंगे और फिर देखेंगे कि उसमें कितनी वृद्धि हुई है। तो x परिच्छेद में गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला हो जाएगा half M V one square, जबकि y परिच्छेद में गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला होगा half M V two square. अब गतिज ऊर्जा में वृद्धि कितनी होगी, तो हम लिखेंगे K two minus K one, मतलब y परिच्छेद की गतिज ऊर्जा माइनस x परिच्छेद की गतिज ऊर्जा। अब ये कैसे तय होगा कि y परिच्छेद की गतिज ऊर्जा अधिक है? क्योंकि वृद्धि हमको निकालना है तो अंतर निकालना है, और अंतर हम कैसे निकालेंगे, बड़े में से छोटे को घटाते हैं। तो इस चित्र में ये बिल्कुल स्पष्ट दिख रहा है कि y परिच्छेद का क्रॉस सेक्शन एरिया कम है और x परिच्छेद का अधिक है।
तो जहाँ क्रॉस सेक्शन एरिया कम होगा वहाँ पे वेग अधिक होगा। ये हमने इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी से जाना था, इसलिए हम K two minus K one लिखें और ये हो जाएगा half M V two square minus half M V one square. यहाँ से हाफ एम कॉमन ले लेते हैं तो ये होगा V two square minus V one square. अब ये गतिज ऊर्जा में वृद्धि जो हमने प्राप्त की है इसे हम दे देते हैं समीकरण तीन। अब स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि कैलकुलेट करेंगे। इसके लिए हम फिर x की स्थितिज ऊर्जा ज्ञात करेंगे और y परिच्छेद की स्थितिज ऊर्जा ज्ञात करेंगे। X परिच्छेद की स्थितिज ऊर्जा, इसको u1 से दर्शा रही हूँ, ये हो जाएगा m g h one और y परिच्छेद की स्थितिज ऊर्जा u2 बराबर होगा m g h two. अब ऊर्जा में वृद्धि निकालना है, फिर हम फिर हम बड़े में से छोटी राशि को माइनस करेंगे। अब यहाँ पर y परिच्छेद की स्थितिज ऊर्जा अधिक होगी, क्यों? क्योंकि ये अधिक ऊंचाई पर है x परिच्छेद की तुलना में, इसलिए हम लिखेंगे m g h two minus m g h one. यहाँ से m g m g common है, कॉमन लेने पर हमें मिलेगा एम जी ब्रैकेट के अंदर h two minus H one, और ये स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि को दर्शाता है और इस इक्वेशन को हम इक्वेशन नंबर फोर दे देते हैं। अब ऊर्जा संरक्षण के नियम से हम देखें तो यह जो किया गया कुल कार्य है जिसके कारण द्रव नली में x परिच्छेद से y परिच्छेद की ओर प्रवाहित हो रहा है और इस प्रवाह में उसकी स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि हो रही है और गतिज ऊर्जा में भी वृद्धि हो रही है। तो ये जो किया गया कार्य है ये दोनों ऊर्जा में वृद्धि के योग के बराबर होगा और इसलिए हम इस प्रकार का समीकरण लिख सकते हैं।
द्रव पर किया गया कुल कार्य बराबर द्रव की गतिज ऊर्जा में वृद्धि प्लस द्रव की स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि। समीकरण दो, तीन और चार से मान रखने पर हमें मिलेगा P1 minus P2 m upon rho equal to one by two m V two square minus V one square plus m g H two minus H one. दोनों पक्षों में घनत्व रो से गुणा करने पर हमें प्राप्त होगा P1 minus P2 equal to one upon D rho V two square minus V one square plus rho g H two minus H one. इसे और हल करते हैं। हम x परिच्छेद की सारी ऊर्जाओं को एक साथ लिखेंगे और y परिच्छेद से जुड़ी हुई सारी ऊर्जाओं को एक साथ लिखेंगे, तो हमें मिलेगा P1 plus half rho V one square plus rho g H one equal to P two half rho V two square plus rho g H two. और इस तरह से हम देख सकते हैं कि दोनों परिच्छेद में कुल ऊर्जाओं का योग एक नियत राशि है। यदि इस पाइप में हम कोई अन्य परिच्छेद भी लें तो वहाँ पर भी ये तीनों ऊर्जाओं का योग नियत ही होगा। और इस प्रकार हम लिख सकते हैं P plus half rho V square plus rho g H equal to नियतांक। और यही बर्नौली का प्रमेय है। H1 बराबर H2 बराबर H लिख सकते हैं। और यह मान समीकरण पाँच में रखने पर हमें मिलेगा P1 plus half rho V1 square plus rho g H बराबर P2 plus half rho V2 square plus rho g H. दोनों पक्षों से रो जी एच कैंसिल करते हैं तो हमें मिलेगा P1 plus half rho V1 square equal to P2 plus half rho V2 square. और इस तरह से हम देखें कि दोनों परिच्छेद के लिए दाब और गतिज ऊर्जा का योग एक नियत राशि हो जाती है। और इस प्रकार हम लिख सकते हैं P plus half rho V square बराबर नियतांक। और इस समीकरण से हम देखें तो P बराबर होगा नियतांक minus half rho V square. मतलब इस स्थिति में दाब ऊर्जा और गतिज ऊर्जा का योग नियत रहता है। यदि हम बर्नौली के प्रमेय से देखें तो P plus half rho V square plus rho g H बराबर नियतांक होता है। यहाँ से हम देखें तो P plus rho g H बराबर नियतांक minus half rho V square होगा। और साथ ही हमने जो विशेष स्थिति देखी उसके अनुसार हम लिखें तो P बराबर नियतांक minus half rho V square होता है। और इन दोनों समीकरणों से यह स्पष्ट है कि V का मान कम होने पर P का मान अधिक होगा तथा V का मान अधिक होने पर P का मान कम होता है।
ये जो समीकरण अभी हमें प्राप्त हुआ है, ये संबंध तरल के वेग और उसके दाब में संबंध को प्रदर्शित कर रहा है। यदि तरल प्रवाहित हो रही है और हम कोई दो अलग-अलग बिंदु लेते हैं, इन दोनों बिंदुओं पर यदि क्षैतिज ऊर्जा तरल के प्रवाह के दौरान समान है, उस कंडीशन में जिस जगह पर, जिस बिंदु पर वेग अधिक होगा वहाँ पर दाब कम होगा और जहाँ पर वेग कम होगा वहाँ पर दाब अधिक होगा।
यदि इस समीकरण को द्रव के घनत्व रो से भाग देते हैं तो यह समीकरण बन जाता है P upon rho plus half V square plus g H बराबर नियतांक।
और यह प्रति एकांक द्रव्यमान के लिए बर्नौली के प्रमेय का रूप है। अतः आदर्श द्रव के धारा रेखीय प्रवाह के लिए प्रति एकांक द्रव्यमान की कुल ऊर्जा नियत रहती है। और यदि इसी समीकरण को मैं रो जी से भाग दूं तो यह समीकरण इस तरह से लिखा जा सकता है, P upon rho g plus half V square upon g plus H बराबर नियतांक। यह प्रति एकांक भार के लिए बर्नौली के प्रमेय का रूप है। और दूसरे शब्दों में हम यूँ कह सकते हैं, दाब शीर्ष प्लस वेग शीर्ष प्लस स्थैतिक शीर्ष बराबर नियतांक होते हैं। व्यापक रूप में बर्नौली के प्रमेय का कथन निम्नानुसार है। जब कोई आदर्श तरल किसी नली में धारा रेखीय प्रवाह में बहता है तो उसके मार्ग के प्रत्येक बिंदु पर एकांक आयतन या एकांक द्रव्यमान या एकांक भार की कुल ऊर्जा नियत रहती है। और जिन द्रवों की परतों के बीच श्यान बल लगता है उनके लिए बर्नौली का प्रमेय लागू नहीं होता। और इस प्रकार हमने बर्नौली के प्रमेय को सिद्ध किया। पर बर्नौली के प्रमेय की कुछ सीमाएँ भी हैं। बर्नौली प्रमेय की व्युत्पत्ति के समय यह कल्पना की गई कि नली के किसी भी परिच्छेद पर द्रव के प्रवाह का वेग एक समान रहता है, किंतु वास्तव में नली के अक्ष पर द्रव के प्रवाह का वेग अधिकतम एवं नली के दीवार के संपर्क में वेग न्यूनतम होता है, जिसे हम स्तरीय प्रवाह यानी लैमिनर फ्लो के नाम से जानते हैं। जब द्रव बहता है तो उसकी आंतरिक परतों में आपेक्षिक वेग के कारण श्यान बल कार्य करने लगता है, किंतु प्रमेय की व्युत्पत्ति में श्यान बल को अनुपस्थित माना गया है। बर्नौली प्रमेय आदर्श द्रव के लिए सत्य है, किंतु कोई भी ऐसा द्रव नहीं है जिसे आदर्श कहा जा सके। यह माना गया है कि जब द्रव बहता है तो उसकी ऊर्जा में कोई क्षति नहीं होती, जबकि द्रव की गतिज ऊर्जा का कुछ भाग ऊष्मा इत्यादि के रूप में कम हो जाता है। यदि द्रव वक्राकार पथ में बह रहा है तो अभिकेंद्र बल के कारण ऊर्जा पर भी विचार किया जाना चाहिए, किंतु ऐसा नहीं किया गया है।
तो चलिए इसी कॉन्सेप्ट से जुड़े हुए कुछ उदाहरण देखते हैं। बच्चों, आपने एटमाइजर को देखा है जिसे हम कणित्र कहते हैं। इसमें कोई लिक्विड हम डालते हैं और इसमें प्रेशर लगाते हैं तो इसके अंदर का लिक्विड कणों के रूप में, एटम्स, एकदम छोटे-छोटे पार्टिकल्स के रूप में बाहर निकलते हैं। ऐसा आपने दवाई छिड़कते उस समय भी देखा होगा। वहाँ पे दाब लगा के, प्रेस करके उस लिक्विड को, अ, बूंदों के रूप में निकाला जाता है। ये एटमाइजर कुछ इस प्रकार दिखता है।
एक नीचे बॉटल होती है जिसमें कि लिक्विड को भरा जाता है, जिसे कि स्प्रे करना होता है। जो स्प्रे पेंटिंग हम करते हैं गाड़ियों की, उसमें भी इसी प्रकार के एटमाइजर का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें पेंट को हम नीचे भर देते हैं इस बॉटल में और ये पेंट एकदम बारीक ड्रॉपलेट्स के रूप में बाहर निकलता है और इस तरीके से एक समान रूप से किसी भी सतह को पेंट किया जाता है। स्पेशली गाड़ियों को इसी प्रकार रंगा जाता है। अब यहाँ पर एक रबर की बॉब होती है जिसमें कि एयर भरा होता है। अब जब इस रबर के बॉब को दबाया जाता है तो इस पाइप से हवा तेजी से गुजरेगी। ये जो पाइप दिख रहा है ये क्षैतिज है, मतलब इस पाइप के हर बिंदु पर स्थितिज ऊर्जा का मान एक समान होगा। तो संबंध किस किस के बीच में होगा? वेग और दाब, और ये संबंध व्युत्क्रमानुपाती का होता है। हम देख रहे हैं कि वेग बढ़ाने से दाब घट रहा है, वेग कम होगा तो दाब बढ़ेगा। तो जब हम इस बॉब को दबाएंगे उस कंडीशन में हम देखेंगे ये जो बॉटल है इसके जो ऊपर की नली है वो एकदम जेट नली है, मतलब बारीक नली होती है। बारीक नली होने के कारण यहाँ पे क्रॉस सेक्शन एरिया कम होता है। अब हवा इसके ऊपर से गुजरेगी और ये हवा बहुत ही तीव्र गति से गुजरेगी और तीव्र गति होने के कारण यहाँ पर दाब कम हो जाएगा। दाब कम होगा और ये जो बॉटल के अंदर जो भी लिक्विड भरा है वहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा, क्योंकि उसके अंदर कुछ वायु भी थी। तो यहाँ पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर अधिक होने के कारण इस नली में अगर हवा तेजी से गुजरेगी तो इस बॉटल के ऊपर की जो नली है उस क्षेत्र पर हम देखेंगे तो दाब कम हो जाएगा और एटमॉस्फेरिक प्रेशर का मान इस बॉटल पर अधिक रहेगा और इसके कारण ये द्रव नली में ऊपर की ओर बढ़ेगा और जैसे ऊपर की ओर बढ़ेगा तो ये छोटे से छिद्र से बाहर निकलता है और यहाँ पर वेग अधिक होने के कारण वायु का ये जो लिक्विड है वो छोटे-छोटे ड्रॉपलेट्स के रूप में बढ़ जाता है और इस प्रकार कोई भी एटमाइजर काम करता है। यहाँ पर जो लिक्विड है लगातार इस नली में ऊपर की ओर बढ़ते रहती है और जैसे जैसे हम इस बॉब को दबाते जाते हैं यानी प्रेशर डालते जाते हैं उस कंडीशन में हम देखेंगे कि जो लिक्विड है वो स्प्रे के रूप में, ड्रॉपलेट्स के रूप में इस एटमाइजर से बाहर निकलती है। अब हम इसका अगला उदाहरण देखते हैं। बच्चों, मान लीजिए ये एक फव्वारा है जो कि एक बारीक जेट से बाहर आ रहा है। यहाँ पे पानी की धार बड़ी तीव्र गति से ऊपर की ओर आ रही है और यदि इस तीव्र धार के ऊपर एक बॉल रख दें, एकदम हल्की वाली पिंग पोंग बॉल जिसे कहते हैं, जिसका वेट बहुत ही कम रहता है, जब इसके ऊपर रख दें तो क्या होना चाहिए? आप सोच रहे होंगे कि ये बॉल तो धार से टकराकर ऊपर की ओर उछल जाएगी और गिर जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं होता। जब इसको इस धार के ऊपर रखा जाता है तो ये इस धार के ऊपर नाचने लगती है। अब ऐसा क्यों होता है? यहाँ पे भी बर्नौली का प्रमेय काम करता है। यदि इस पिंग पोंग बॉल की बात करें तो जो इस पानी की धार को देखें, ये ऊपर की ओर आ रही है, तो इसके साथ साथ जुड़े हुए वेग की गति भी बढ़ जाएगी। प्लस पिंग पोंग बॉल के नीचे हम देखें तो वायु का वेग अधिक होगा और वायु का वेग अधिक होगा उस समय यहाँ पर दाब कम हो जाएगा। जबकि ऊपर के क्षेत्र की बात करें तो यहाँ पर वायु का वेग कम होगा और इसके कारण ये अधिक दाब पिंग पोंग बॉल के ऊपर लगाएगी। इसका मतलब नीचे में कम दाब, ऊपर में अधिक दाब, तो ये अधिक दाब बॉल को इस पानी की धार के ऊपर ही दबा कर रखेगा और इस और इसलिए ये पिंग पोंग बॉल अपनी ही जगह पर नाचती हुई नजर आती है। बर्नौली के थ्योरम में काम करने वाला अगला उदाहरण है वायुयान के पंखे। हम देखते हैं बच्चों कि वायुयान उड़ने से पहले रनवे पर बहुत दूर तक दौड़ता है और दौड़ने के कारण ही उसे एक अपलिफ्ट मिलती है, जिसके कारण वो हवा में ऊपर की ओर गति करने लगता है। वायुयान के पंखे कुछ स्पेशली डिजाइंड होते हैं, इसे हम एरोडायनेमिक्स डिजाइन कहते हैं और यही डिजाइन इस प्लेन को अपलिफ्ट के लिए सपोर्ट करते हैं। इस पंखे का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है, आप देख रहे हैं ऊपर में ये उभरे है और नीचे में इस प्रकार का स्ट्रक्चर है। अब जब वायुयान आगे की ओर बढ़ता है तो अपने पीछे वो जगह खाली करते जाता है। उस जगह को भरने के लिए सामने की हवा तेजी से पीछे की ओर जाती है, वायुयान के विपरीत दिशा में गति करती है। उस कंडीशन में हम देखेंगे कि ऊपर का दूरी अधिक है तो वायु के द्वारा तय की गई दूरी ऊपरी सतह में अधिक होगी, क्योंकि ये हवा तो एक साथ ही पहुंचेगी उस जगह पर। नीचे में से कम डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ रहा है और ऊपर में अधिक डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ रहा है। अब वो दोनों मतलब दोनों ही पोजीशन में यहाँ से जो हवा चली थी वो पंख के बाद, इस वायुयान के पंख के बाद वो दोनों सेम टाइम पर ही पहुँचे। इसका मतलब ऊपरी सतह में जो वायु गति कर रही थी वो अधिक तीव्र थी, क्योंकि उसने ज्यादा दूरी तय की, तो वो तेजी से चलते हुए वहां पहुँची। अब ऊपर की हवा तेजी से गति कर रही है और नीचे की हवा उसका वेग कम है, तो नीचे में दाब अधिक हो जाएगा और ऊपर में दाब कम हो जाएगा। जहां वेग अधिक होता है वहां दाब कम होता है और जहां वेग कम होगा वहां दाब अधिक होगा। इस कंडीशन में नीचे का दाब अधिक होने के कारण ये इस प्लेन को अपलिफ्ट देगा, ऊपर की तरफ बल प्रदान करेगा और इसके कारण प्लेन आसानी से उड़ पाता है। ऐसे ही एक और उदाहरण है फिल्टर पंप। फिल्टर पंप किसी भी बर्तन में निर्वात क्रिएट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। फिल्टर पंप का कंस्ट्रक्शन कुछ इस प्रकार होता है। हम देख रहे हैं एक नली है जो कि राइट एंगल रूप में मुड़ी हुई है, मतलब 90 का कोण बनाते हुए मुड़ी हुई है, और इसका जो लास्ट एंड है वो एक जेट के रूप में है जिसका क्रॉस सेक्शन एरिया कम होगा। जेट का मतलब होता है कि नली साधारणतः एक समान रहती है, लेकिन जब वो ओपनिंग होता है उसका वो बहुत सकरा होता है, तो उसे हम जेट नली कहते हैं। तो यहाँ पर ये जेट नली है और यहाँ पर दूसरी नली है जिससे ये जुड़ी हुई है। अब आ, ये दोनों नलियां एक कांच की कैविटी के अंदर रखी गई है जिसको हम देख सकते हैं आर पार, और यहाँ से हम देखें तो एक बर्तन से जुड़ा हुआ है, इस बर्तन के अंदर वायु है और इसी वायु को हमको इस बर्तन से निकालना है, खाली करना है और इस बर्तन के अंदर निर्वात क्रिएट करना है, वैक्यूम क्रिएट करना है। तो जब यहाँ पर पानी की तीव्र धार इस नली के अंदर छोड़ी जाएगी तो यहाँ पर इसका वेग बहुत अधिक बढ़ जाएगा। अब ये जो नली है जो इस बर्तन से आ रही है ये भी पानी के धार के साथ एक्सपीरियंस करेगी यहाँ के वेग को, तो इस एरिया में दाब कम हो जाएगा। वेग अधिक हुआ तो दाब कम हो जाएगा और दाब कम हुआ तो जो बर्तन के अंदर हवा भरी हुई है उसका दाब अधिक हो जाएगा। मतलब बर्तन के अंदर जो भरी वायु है उसका दाब तो नियत ही है बच्चों, लेकिन उसके कंपैरिजन में ये जो नली है वहां का दाब कम हो रहा है। तो अब जो वायु का डायरेक्शन होगा वो अधिक दाब से कम दाब की ओर होता है, तो सारी वायु इस पानी के साथ मिक्स होकर इस बर्तन से बाहर आ जाएगी। मतलब ये जो नली है इसमें पानी और हवा दोनों ही बाहर आ जाएंगे और इस प्रकार इस बर्तन के अंदर निर्वात क्रिएट हो जाएगा। ऐसे ही एक अगला उदाहरण देखते हैं हम बंसन बर्नर का। बच्चों ये बर्नर केमिस्ट्री लैब में यूज होता है और ये साधारण बर्नर नहीं है, क्योंकि यदि हम किसी साधारण बर्नर की बात करें, जैसे हम स्पिरिट लैंप लेते हैं तो उसमें एक ही प्रकार का फ्लेम हमको मिलता है, लेकिन बंसन बर्नर में हम दो प्रकार के फ्लेम ले सकते हैं, एक जिसमें लाइट हो और दूसरा ब्लू कलर का फ्लेम। क्योंकि जब हमको प्रैक्टिकल करते समय किसी भी सॉल्यूशन को गर्म करना है तो हम दो तरीके से गर्म करते हैं, या तो मैक्सिमम फ्लेम में गर्म करते हैं या लो फ्लेम में। तो जो ज्योति वाली फ्लेम होती है जो हमको दिखाई देती है इस प्रकार की, ये लो फ्लेम है, लेकिन जो ब्लू कलर की फ्लेम होती है वो तीव्र होती है, उसमें बहुत जल्दी गर्म हो जाता है। तो इस प्रकार दो प्रकार के फ्लेम का इस्तेमाल करते हैं। तो एक ही बर्नर से ये दो प्रकार के फ्लेम किस प्रकार प्राप्त किए जाते हैं? बुनसन बर्नर में हम देखें तो यहाँ पर एक होल होता है, ये एयर होल के नाम से जाना जाता है, जो कि एयर को अलाउ करता है। बुनसन बर्नर साधारण जो हमारे पास एलपीजी गैस होता है उससे कनेक्टेड रहता है एक ट्यूब के जरिए। मतलब जब हम नॉब को खोलेंगे तो एलपीजी गैस इसके अंदर एंटर करेगी और हम जानते हैं एलपीजी गैस को हम जलाते हैं तो एक ब्लूइश फ्लेम देती है। हमने घर में भी देखा है, हम अपने गैस स्टोव में भी यूज़ करते हैं तो ब्लूइश फ्लेम हमको प्राप्त होता है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि साथ जब हम इस एयर होल को बंद कर देते हैं और उसके बाद बुनसन बर्नर को जलाते हैं तो जो फ्लेम मिल रहा है वो लाइट वाला फ्लेम है, मतलब आप देख पा रहे हैं उसको, और बहुत ज़्यादा तेज उसमें रोशनी है, आपको उसमें सेवन कलर्स वाली लाइट दिखाई देगी। लेकिन जब हम एयर होल को खोलते हैं तो ये फ्लेम ब्लू कलर का हो जाता है, क्योंकि जैसे ही एयर होल को खोला जाता है तो अब ये एयर मिक्स हो जाता है इस गैस के साथ और ये ज्योतिहीन ज्वाला देता है, यानी कि अब ये ब्लू फ्लेम देता है। तो यहाँ पे बर्नौली का प्रमेय कैसे काम करता है, अब इसके स्ट्रक्चर को हम देखें तो ये जो गैस आ रही है ये तीव्र गति से आ रही है, मतलब यहाँ पर इसका वेग अधिक है तो दाब कम हो जाएगा, और जो एयर होल है उसका संपर्क इस वायुमंडल से है तो वायुमंडलीय दाब अधिक हो जाएगा। तो अब बाहर की हवा इस छिद्र के अंदर लगातार प्रवेश करेगी और इस प्रकार ये बुनसन बर्नर के ज्योतिहीन ज्वाला के रूप में जलने के लिए मदद करेगी। यानी अब हमको बुनसन बर्नर में ब्लू फ्लेम प्राप्त होगा, क्योंकि यहाँ पर लगातार वायु का सप्लाई इस एयर होल से प्राप्त होता रहेगा, यानी कि लगातार ऑक्सीजन ज्वाला को मिलता रहेगा और इसीलिए ये ज्वाला ब्लू कलर की फ्लेम देगी। अब अगले उदाहरण के रूप में हम इस कीप को लेते हैं। ये कीप तो आपने केमिस्ट्री लैब में देखा होगा, ये फनल होता है, घर में भी आप लोग रखते हैं, जिसमें हम ऑयल डालने का काम करते हैं ताकि ऑयल जो है बड़ी आसानी से किसी बॉटल में भरा जा सके। अब इस कीप को मैं उल्टा रख देती हूँ और इसके अंदर बॉल रख देते हैं। यदि हम इस कीप के ऊपरी हिस्से से, ऊपरी नली से जो पतली है उससे फूंक मारे तो क्या होगा, ये बॉल को नीचे इससे आ जाना चाहिए, मतलब बॉल को नीचे सतह में रहना चाहिए। लेकिन होता क्या है, जब हम इस फनल को फूंक मारते हैं तो ये बॉल इस फनल में इस जगह पर जाकर चिपक जाती है। ऐसा क्यों होता होगा? वहीं पे नाचने लगती है, वहीं पर हिलने लग जाती है। एक्चुअली जब हम फूंक मारते हैं तो तेजी से हवा अंदर की ओर प्रवेश करती है, हवा की गति तेज हो जाती है, हवा एक तरल है, यहाँ पे बर्नौली का प्रमेय काम करता है। वहां पर इस पाइप में देखें इस जगह पर तो दाब कम हो जाएगा और नीचे हवा जो भरी है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर में ही है, तो ये अब दाब अधिक डालेगी इस बॉल पर और इस कारण ये बॉल ऊपर की ओर लिफ्ट हो जाती है और इस कीप में इस एरिया में जाकर नाचने लगती है, हिलने लगती है या फिर यूँ कहें उस पर चिपक जाती है। यदि इस बॉल के जगह पर आप कीप के सामने यदि कोई पेपर रख दें या फिर कोई कार्डबोर्ड भी रख दे पतला सा, तो अब देखेंगे फूंक मारने पर भी वो कार्डबोर्ड उस फनल में चिपका हुआ है। तो हम ये सोचते हैं हम फूंक मार रहे हैं तो इसे दूर जाना चाहिए, लेकिन यहाँ पर बर्नौली का प्रमेय काम करता है। फूंक मारते हैं तो वायु तेज हो जाती है, दाब कम हो जाता है, एटमॉस्फेरिक दाब अधिक होता है, जो कि पेपर को भी उस फनल में चिपका के रखता है। और बच्चों, यदि आपने ये सारे उपकरण नहीं देखे हैं, वैसे तो ये लैब में पॉसिबली मिल ही जाते हैं, पर मान लीजिए आप नहीं देखे हैं तो बर्नौली के प्रमेय को आप एक्सपीरियंस कर सकते हैं, जिसके बारे में हम डिस्कशन कर रहे हैं। आप दो पेपर लीजिए, अपने साथी के साथ ही बैठिए, ताकि आप लोग आपस में चर्चा कर सकें कि बर्नौली का प्रमेय यहाँ पर कैसे लागू हो रहा है। ये हवा एक तरल है, ये तो हर जगह मौजूद है, तो हम इसी के सहायता से बर्नौली के प्रमेय का सत्यापन कर लेंगे। हम दो पेपर लेते हैं और दो पेपर को आमने सामने रखते हैं। आप अपने साथी को बोलिए इसमें कि जो दोनों पेपर उसके बीच में फूंक मारे। जब ये दोनों पेपर के बीच में फूंक मारेगा तो आपको क्या लग रहा है कि ये दोनों पेपर एक दूसरे से दूर हो जाएँगे, क्योंकि हम हवा दे रहे हैं, फूंक मार रहे हैं, तो वेग के कारण ये दोनों पेपर एक दूसरे से अलग हो जाएँगे। पर ऐसा नहीं होता है बच्चों, आप इसे करके देखिएगा। जब आप फूंक मारेंगे तो ये दोनों पेपर आपस में एक दूसरे के पास आने लगते हैं। कारण यही बर्नौली का प्रमेय जो अभी हमने देखा, बीच की वायु का वेग तेज हो जाएगा, मतलब बीच के एरिया में दाब कम हो जाएगा और चारों तरफ जो वायु है वो वायुमंडलीय दाब लगा रही होगी। एटमॉस्फेरिक प्रेशर के कारण दोनों पेपर में दाब लगेगा और ये दोनों पेपर आपस में एक दूसरे की ओर आएँगे। तो इसे तो आप जरूर अपने क्लासरूम में करके देखिएगा अपने दोस्तों के साथ, आपको बड़ा मजा आएगा। यदि आप ट्रेन में ट्रैवल करते हैं तो आपसे जनरली कहा जाता है ट्रेन आ रही है पटरी पर, तो आप थोड़ा सा दूर रहिए प्लेटफॉर्म में। ऐसा क्यों कहते हैं? क्योंकि जब ट्रेन प्लेटफॉर्म से गुजरती है तो आप एक बल का अनुभव करते हैं, आप ट्रेन की ओर खींचे चले जाते हैं, इसलिए हम ट्रेन से दूर रहते हैं। जब ट्रेन चलती हुई आती है तो ट्रेन के संपर्क में जो वायु है वो भी गति करने लगती है, उसका वेग अधिक होता है और दूर स्टेशन में जो वायु है उसका वेग कम होता है। तो जो वायु वेग से गति कर रही है, वेग होने के कारण वहां पर दाब कम हो जाएगा, मतलब ट्रेन और आपके बीच में जो वायु की गति है उसके कारण दाब कम हो जाएगा, जबकि वायु जो प्लेटफॉर्म में है और आपके बीच में है उसका दाब अधिक होगा और इसी के कारण ही आप ट्रेन की ओर एक बल का अनुभव करते हैं और ऐसा महसूस होता है कि ट्रेन आपको अपनी ओर खींच रही है। इसलिए तो हम देखते हैं जब कोई ट्रेन आती है तो प्लेटफॉर्म में जो चारों तरफ पटरी के कचरा कूड़ा रखा होता है वो ट्रेन की तरफ ही खींचा जाता है और उसके आसपास का एरिया ट्रेन के जाते ही साफ हो जाता है। बच्चों, आपने कार रेसिंग देखा है? जब दो कार बहुत ही स्पीड से गति करते हैं, अब देखेंगे जब दोनों कार गति करते करते एक दूसरे के पास आ जाते हैं तो इस प्रकार का अट्रैक्शन दिखता है।
मैं ये सोचती थी कि हो सकता है ड्राइवर चलाते चलाते उसके पास आ गया होगा और इसलिए अट्रैक्शन हुआ होगा, लेकिन अब समझ में आया कि वो बर्नौली का प्रमेय है, क्योंकि जब दोनों ही कार तेजी से गति कर रहे थे तो उनके बीच की वायु भी गति की, और इस बीच की वायु की गति के कारण, इसका वेग अधिक होने के कारण इन दोनों कारों के बीच में दाब कम हो गया। जबकि दोनों कारों के बाकी एरिया में हम देखें तो वायु का वेग कम था तो वहां पर दाब अधिक था, इसलिए वायु दोनों कारों को एक दूसरे की ओर धकेल देती है और उसके बाद फिर वो कंट्रोल करके दोनों ही कार एक दूसरे से दूर हो जाते हैं, और ये खिंचाव वायु की गति के कारण होता है। आपने सुना होगा कि आंधी तूफान आने की वजह से कई घरों के छत उड़ गए, हवा के साथ-साथ चले गए। एक्चुअली घर का कंस्ट्रक्शन देखें तो उनकी छत कुछ इस प्रकार की होती है। अब तेज आंधी तूफान आया। आंधी तूफान का मतलब होता है वायु की गति का तेज हो जाना। तो तीव्र वेग से वायु इस घर की छत के ऊपर से गुजरती है। उस समय इस घर की छत के ऊपर दाब कम हो जाता है, जबकि घर के अंदर वायु समान अवस्था में है तो यहाँ पर दाब इसकी तुलना में अधिक होगा और इसीलिए घर के अंदर से एक ऊपर की ओर दाब लगता है जो कि बाहर के दाब की तुलना में अधिक होता है, और इसीलिए इस रूफ को एक अपलिफ्ट मिल जाता है और ये और ये छत हवा के साथ-साथ उड़ जाती है। बर्नौली से जुड़ा हुआ हम एक और उदाहरण देखते हैं। इस उदाहरण को हम मैग्नस इफेक्ट के नाम से जानते हैं, मैग्नस प्रभाव, जिसे लॉर्ड रेले ने बताया था। बच्चों, आप में से कितनों को क्रिकेट देखना अच्छा लगता है और स्पेशली बॉलर पसंद है? अब देखेंगे बच्चों कि बॉलर दो टाइप से होते हैं। एक फास्ट बॉलर जो दौड़ कर आते हैं और तेजी से अपना वेग बॉल को ट्रांसफर करते हैं और इस प्रकार वो फास्ट बॉलिंग करते हैं, और दूसरा जो दौड़ के तो नहीं आते, कुछ ही दूरी पर चलते हैं लेकिन बॉल को स्पिन करते हैं, यानी स्पिन बॉलिंग थ्रो करते हैं, और इन्हें स्पिनर्स हम कहते हैं। ये स्पिनर्स भी बहुत सारे विकेट ले जाते हैं क्योंकि बैट्समैन को जज ही नहीं होता कि बॉल कहाँ गिरने वाली है।
फास्ट बॉलर को हम देखें तो भले उसके बॉल की गति अधिक होती है, लेकिन बैट्समैन प्रिडिक्ट कर लेता है कि बॉल कहाँ आने वाली है। क्योंकि हम जानते हैं बच्चों, किसी भी वस्तु को यदि जमीन से फेंका जाए ऊर्ध्वाधर छोड़कर क्षितिज से कोई कोण बनाते हुए, तो वो प्रक्षेप पे गति करती है, यानी कि प्रोजेक्टाइल मोशन, जो ऊर्ध्वाधर भी गति करती है और क्षितिज भी करते हुए एक पैराबोलिक पाथ बनाकर आगे की ओर बढ़ती है। तो इस प्रकार बैट्समैन फास्ट बॉलर में गेंद की स्थिति को प्रिडिक्ट कर लेता है। और इसलिए तो जब फास्ट बॉलिंग होती है तो आप देखे होंगे कि बैट्समैन अच्छे से अगर अपना बल्ला घुमाए तो बॉल को बाउंड्री पार हिट कर देता है। लेकिन स्पिन बॉलिंग होती है तो बैट्समैन कंफ्यूज हो जाता है और जनरली हिट विकेट हो जाता है। अब इसका कारण क्या है? यहाँ पे भी बर्नौली का प्रमेय छुपा हुआ है, पर इसे हम मैग्नस इफेक्ट के नाम से जानते हैं। बच्चों, यदि हम बॉल को देखें और वो स्पिन कर रही है, अगर स्पिन करते हुए बॉल आगे की ओर बढ़ रही है तो इस बॉल में हम दो स्थितियों को देखते हैं। यदि बॉल के ऊपर वाले हिस्से को देखें, यदि बॉल इस प्रकार स्पिन कर रही है और आगे की ओर बढ़ रही है, तो ऊपर वाले हिस्से में वायु का विपरीत प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि ये बॉल आगे की ओर बढ़ रही है तो पीछे की जगह को खाली करते जा रही है, तो आगे की वायु इस पीछे वाले हिस्से को भरने के लिए तेजी से पीछे की ओर आ रही है। अब ये बॉल आगे की ओर स्पिन कर रही है ऊपरी हिस्से में और वायु पीछे की ओर आ रही है, इसका मतलब ऊपरी हिस्से को सपोर्ट नहीं मिलेगा। जबकि हम नीचे की बात करें तो बॉल की डायरेक्शन भी इसी तरफ है, वायु की डायरेक्शन भी इसी तरफ है, तो नीचे वाले हिस्से में सपोर्ट अधिक मिलेगा। क्या यूँ कहें कि ऊपर वाले हिस्से में वेग कम होगा और नीचे वाले हिस्से में वेग अधिक होगा। तो जहाँ पर वेग अधिक है वहाँ पर दाब कम होगा और जहाँ पर वेग कम है वहाँ पर दाब अधिक होगा। इसका मतलब ऊपर वाले हिस्से में ज्यादा दबाव महसूस करेगी बॉल और नीचे वाले हिस्से में कम दबाव महसूस करेगी, और इसीलिए जब बॉल आगे गति करेगी तो ये नीचे की ओर दब जाएगी। हालाँकि इसका पाथ प्रोजेक्टाइल मोशन होता है, लेकिन ये अब ज्यादा वक्राकार हो जाएगा और अधिक मुड़ जाएगी और नीचे की ओर गिर जाएगी। यदि इसको हम समझने की कोशिश करें, एक इस प्रकार का इंक्लाइंड प्लेन ले और इसमें से यदि बॉल को गिराते हैं तो आप देख रहे हैं कि बॉल एक प्रोजेक्टाइल मोशन में आगे की ओर गिर रही है। लेकिन यदि इसे हम एक बेलनाकार रूप दे देते हैं, मतलब अब यहाँ पर जो वेग होगा वो और अधिक डिफरेंस में आ जाएगा, क्योंकि सतह ज्यादा है, बेलनाकार है, सतह ज्यादा है। इस कंडीशन में हम देखेंगे कि ये जो बेलनाकार वस्तु लुढ़क रही है, ये बॉल के जितने आगे दूरी पर जाकर नहीं गिरी, बल्कि उससे पहले ही गिर गई, क्योंकि यहाँ पर मैग्नस इफेक्ट दिखा।
ऊपर दाब अधिक था, नीचे दाब कम था और इसके कारण ये सिलेंड्रिकल वस्तु नीचे की ओर दब गई और उस बॉल की तुलना में पहले ही गिर गई। तो ये मैग्नस प्रभाव हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे सरफेस बढ़ते जाएगा वैसे वैसे इस प्रभाव को भी हम अधिक महसूस कर पाएँगे। और ये मैग्नस प्रभाव बॉल में हमेशा हमको देखने को मिलेगा जब भी ये बॉल स्पिन करेगी। इसलिए बच्चों, जो बुलेट्स होते हैं, गोली, उसे हम गोलाकार नहीं बनाते, क्योंकि यदि गोलाकार हुई तो ये हमेशा मैग्नस प्रभाव में ही रहेगी, इसलिए इसका आकार बेलनाकार बनाया जाता है। और जिस दिशा में गति करती है, ये बेलन का अक्ष भी वही होता है और इसी अक्ष के परितः ये बुलेट भी घूर्णी गति करती है। अब ये बुलेट घूर्णी गति कर रही कुछ इस प्रकार, इसमें वेग की दिशा जो है वही इस बेलन के यानी इस बुलेट के अक्ष की भी दिशा है और इसके परितः या इस प्रकार घूर्णी गति कर रही है। अब वायु तो इस प्रकार पीछे की ओर आएगी, तो इस तरह से जो स्पिन मोशन हो रहा है उसके कारण इसकी गति में कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। और यही बॉल रहती तो बॉल सब तरफ से गोल है, तो ये वायु की दिशा जो है वो ऊपर और नीचे की सतह में अलग-अलग होने के कारण और बॉल जिस प्रकार से स्पिन कर रही है उसके कारण जरूर इस गोली पर प्रभाव पड़ता और इसीलिए जितने भी बुलेट्स होते हैं वो बेलनाकार बनाए जाते हैं।